Hello everyone, welcome back to our channel. आज हम देखने वाले हैं Ncert radio book का एपिसोड सेकंड। लास्ट एपिसोड में हमने फाइलम पोरीफेरा कंप्लीट कर दिया था। आज NCERT page number 50 class 11th biology पे आपके phylum coelentrata दे रखा है, जिसे बेसिकली निडेरिया भी बोला जाता है, उसके आज हम डिस्कशन करेंगे। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखना और वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें। तो हम स्टार्ट करते हैं phylum coelentrata, जिसे बेसिकली निडेरिया बोला जाता है। फर्स्ट आपसे यहाँ से ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि neurons are first developed in phylum Coelenterata. जो न्यूरॉन्स का डेवलपमेंट हुआ था फर्स्ट इस फाइलम से हमको देखने को मिलता है, जिसका नाम है phylum Coelenterata. They are aquatic, mostly marine, sessile और फ्री लिविंग। ये इनके कुछ फीचर्स बताए गए हैं कि ये एक्वेटिक होते हैं, मोस्टली मेराइन होते हैं मैक्सिमम अगर हम देखा जाए, और सेसाइल होते हैं और फ्री लिविंग होते हैं, या फिर रेडियली सिमेट्रिकल एनिमल्स इन्हें बोला जाता है। The name Cnidaria is derived from cnidoblast और निडोसाइट्स। इसे निडेरिया क्यों बोला जाता है? बेसिकली दो वर्ड्स आपके यहाँ पे आते हैं, निडोब्लास्ट और cnidocytes, which contain the stinging capsules और निमेटोसिस्ट। निडोब्लास्ट और निडोसाइट्स जो होते हैं इनमें स्टिंगिंग कैप्सूल्स होते हैं या फिर निमेटोसिस्ट बोला जाता है, जो कि आपके पैरालिसिस कर देते हैं अगर आपके दूसरे ऑर्गेनिज्म पे कोई अटैक हो रहा है तो। ठीक है, present on the tentacles and the body. ये इनके टेंटिकल्स और इनके बॉडी सरफेस पे प्रेजेंट होते हैं निडोब्लास्ट और cnidocytes. Cnidoblast are used for anchorage, defence and the capture of prey. यहाँ पे इसके फीचर्स बताए गए हैं कि निडोब्लास्ट क्या हेल्प करता है, ये मीन्स डिफेंस करने में, खुद को प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराने में, या फिर कैप्चर ऑफ प्रे, शिकार को कैप्चर करने में। Cnidarians exhibit tissue level of organisation and are diploblastic. हमने देखा था फाइलम पोरीफेरा जो था सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन वहाँ था, यहाँ पे है टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, और ये जो होते हैं डिप्लोब्लास्टिक होते हैं। They have a central gastrovascular cavity with a single opening mouth on hypostome. यहाँ पे ये बताया गया है इनके सेंट्रल गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी यहाँ होती है विथ अ सिंगल ओपनिंग। वहाँ पे दो ओपनिंग्स थी जहाँ से एंटर हो रहा था, वो था आपके ओस्टिया एंड एक था ऑस्क्यूलम। तो यहाँ पे जो है सिंगल ओपनिंग बताई गई है यहाँ पे कि gastrovascular cavity with a single opening mouth on hypostome, hypostome की साइड में माउथ प्रेजेंट है। डाइजेशन जो है एक्स्ट्रा सेल्यूलर एंड इंट्रा सेल्यूलर दोनों होता है। Some of the cnidarians example like corals have a skeleton composed of calcium carbonate. This is the important line from this paragraph कि कुछ निडेरियंस जैसे कि कोरल्स हो गए, इनका जो स्केलेटन होता है वो बना हुआ होता है कैल्शियम कार्बोनेट का। कोरल्स का स्केलेटन बना हुआ होता है कैल्शियम कार्बोनेट का। Cnidarians exhibit two basic forms called polyp and medusa. Basically polyp और मेड्यूसा यहाँ पे बताए गए हैं। पॉलिप कन्वर्ट होता है मेड्यूसा में, मेड्यूसा होता है पॉलिप में। पॉलिप जो है एसेक्सुअली कन्वर्ट होता है मेड्यूसा में, मेड्यूसा जो होता है सेक्सुअली कन्वर्ट होता है पॉलिप में। यहाँ पे क्या लिखा गया है, the former is a sessile And cylindrical form like hydra हो गया, एडेम्सिया हो गया। Whereas the latter is umbrella shaped and free living like Aurelia और जेलीफिश। यहाँ पे डायग्राम्स आपके बताए गए हैं, वहाँ से आप समझ सकते हैं। Those cnidarians which exhibits in both forms exhibit alternation of generation which is known as metagenesis. Alternation of generation बोला गया है, उसकी डेफिनेशन बेसिकली यहाँ मेटाजेनेसिस से बताई गई है। Means polyp produce medusa asexually and medusa form the polyp sexually like in Obelia. क्या हो रहा है कि पॉलिप जो है मेड्यूसा में कन्वर्ट हो रहा है, polyp produce medusa asexually and medusa forms polyp sexually, example Obelia हो गया। तो यहाँ पे ये बताया गया था phylum coelentrata के बारे में। कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ दे रखे हैं, फिजेलिया जिसे बोला जाता है Portuguese man of war, Adamsia sea anemone, Pennatula sea pen, Gorgonia sea fan. Pennatula होता है sea pen, Gorgonia sea fan and Myndrina brain corals, Myndrina brain corals. ये एग्जाम्पल्स याद रखने हैं, किसको क्या बोला जाता है, यहाँ से भी क्वेश्चन आपके पूछा जाता है। फिगर 4.7 में आपके डायग्रामेटिक व्यू ऑफ नीडोब्लास्ट दे रखा है, 4.6 में आपके सिलेंट्रेटा के एग्जाम्पल्स दे रखे हैं, ओरेलिया जो कि medusa form, Adamsia polyp form. तो ये कुछ था phylum coelentrata के बारे में जो Ncert में पेज नंबर 50 पे आपके दे रखा है। तो इससे ज़्यादा हमको इसमें देखने की रिक्वायरमेंट नहीं है। आप चैनल पे अगर नए हैं, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, और आपको और क्या इसमें रिक्वायरमेंट लगती है प्लीज़ आप कमेंट में बताएं। Thank you.